कामिनी ने मारा निक्कू को comments turn off करने का ताना कामिनी ने कहा कि मैं कभी भी अपनी comments को turn off नहीं करती मैं हमेशा positive और negative comments को face करने के लिए ready रहती हूँ इंडिरेकली उनका ताना था निकू की तरफ क्योंकि निकू ने controversy में comments को turn off कर दिया था उनको बहुत ही ज़्यादा negative comments और hate comments आने लगे थे Welcome back to my channel अंकिता स्टोथ reactions है हाँ पर हम आपके favorite bloggers और trending controversies के reactions लेकर आते रहते हैं चैनल पर नए है तो इस चैनल को like और subscribe करते हुए जाना तो यहाँ पर कामीनी जी ने अपने depression का proof नहीं दिया लोन में कितना contribution है उनके और उनके पती के इन्होंने उसका proof नहीं दिया लेकिन ताने मारने के लिए कह दो तो हमेशा ही आगे हैं जैसे कि हम सब देखते हैं गिन निकी के ब्लोक में किसी भी तरह की tonting ताने बाजियां नहीं हैं किसी भी इंसान के लिए लेकिन यहाँ पर कामीनी जी ताने पर ताने देती जा रही हैं अपनी ही देवरानी को बार-बार कुछ न कुछ न चीजों को लाके ताने दी जा रही है लेकिन जो उनसे पब्लिक सबूत मांग रही है वो नहीं दे रही है लेकिन ताने भर-भर के दे रही है ना उनसे डिप्रेशन का रिपोर्ट दिखाया गया ना उनसे ये बोला गया कि आपने लोन में कितना contribution किया है आपने अपने घर को बनाने में कितने पैसे का योगदान दिया है इन सारी चीजों का कामिनी के पास कोई proof नहीं और उससे भी बड़ा यह चीज़ा में देखना है कि कामिनी kitchen को अलग चाहती थी क्या कामिनी kitchen अलग करवाके रहेंगी क्या कामिनी सच में kitchen को अलग करना चाह रही थी और कामिनी उपर क्या kitchen अलग करके जा चुकी है क्योंकि कामिनी का आज के ब्लोग में एक खाना बनाते हुए दिखाए नहीं दिया जैसे कि हम सब ने देखा कि निक्कू सुमित के blog में निकू बहुत सारी चीजे अपने सारे कर्तव हो निभाती आ रही है सब कुछ करते आ रही है उसमैं कुछ लोगों ने ये comments कि आप किसी को दे रहे हैं यो रशादी में तो यह blog में क्यों दिखा रहे हो लोग कहेंगे कि show off कर रहे हो तो तो देखो इंसान भी एक खुशिया भी होती है, जरूरी नहीं हर चीज शो आफ के लिए हो, अपनी लिए जब इंसान खरीद के दिखाता है, तो वो एक तरह का शो आफ लगता है, लेकिन आप किसी दूसरे इंसान को देने के लिए चीजे दिखा रहे हो, तो आप एक पॉज जो negative comments करते हैं, जो haters है, उनको हर चीज में negativity ही दिखती है, लेकिन यहाँ पर एक आमी जी का साब सुत्रा ये कहना था, जी negative comments को face करो देवरानी जी, negative comments को क्यों नहीं face कर रही हो? तो आप यह मैं बता दूं को देखो YouTube पे कुछ ऐसा होता है ने कि जो first come first serve सबसे पहले controversy को खोड़ा किसने कामिनी जीने जैसे ही कामिनी जीने controversy को खोड़ा अपने वीडियो में वैसे ही दूसरे side की story किसी को पता नहीं थी कुछ audience होते हैं ऐसे जो एक तरफा सोचते ही जांके लगते है negative comments करने और जब जब इंसान को लगता है कि यार मेरी तरफ की बाते किसी ने सुनी ही नहीं और बिना सुने इतने गंदे गंदे comments कर दिये तो उस सान का दिल तो तूट ही जाता है वो अंदर से तूट जाता है तो शायद यही negativity से बचने के लिए निक्कु ने comments को turn off किया और वो भी सिर्फ एक वीडियो में क्यूंकि पहले वीडियो कामिनी जी का आ चुका था जिसकी वजह से लोगों के मन में hate bad चुकी थी निक्कु के लिए न तो वहाँ पे जो लोग जाके गंदी-गंदी तरह की गालियां comments हजी वजब तरह करें तो उनको turn off करना पड़ा कुछ लोगों से नहीं बरदाश होता है लेकिन बाकी के वीडियो में हमने देखा कि निक्कु के comments on रहने लगे हैं और अब तो हर तरह के comments निक्की के चैनल पर आ रहे हैं ठीक है कहते हैं लोग कि माबाप की सेवा करना सबसे बड़ा पुन्ने का काम है तो आप कामिनी जी से पूछिए कि कामिनी जी ने अपने सास ससुर की कितनी सेवा किये क्योंकि सास की सेवा करते हुए कामिनी तो हमें ब्लॉग में देखनी रही है सास इतनी बुरी हालत में है इतना रो रही है डहाँ आपने देखा टेफ में ये निकुक बिंकी इतना सब कुछ कर रहे हैं ये वहाँ और कामिनी के ब्लोग्स में हैपी ब्लोग्स हैं, जूले पे खेल रही हैं, बेटे के सब घूमरी हैं, कि एक बार भी सास के पास जाके देखा, हाल चाल पूछा, कि इस तरह की स्थिती में सासुमा है कैसी, मतलब सास से भी अकड के बैठी हुई है, और सोशल मीडिया पे आगे सासुमा अच्छी हैं, अगर सासुमा अच्छी है, तथि सासुमा के पास आप कभी भी जाती हुँ, दिख्ती क्यों नहीं है क्यों नहीं अप लॉसमन ब्लोग्स में दिखाती है, देवरानी को तकि लोग आएं मुझे देखें और व्यूज दें तो देखो audience इसनी पागल तो है नहीं कि जब आपकी देवरानी की तरफ से आपके लिए कोई ताने नहीं आ रहे हैं मिचारी अपनी घर गरी हस्ती को निभा रही है सासुमा को इतना कर रही है उनका husband सुमित इ खराब और कर रही है अपनी life में आप बहुत happy है यह चीज़े दिखाती है आपने ना अपनी नानी जी के मरने का शोक मनाया ना उनका वीडियो बनाया और ना अभी तक आप अपने सास के पास जैसे कि हम सब देख सकते हैं कि सास की हालत कैसी हो रखी है ना सासुमा के हालत अभी कुछ जादा ही खराब है सासुमा एक स्थिती में नहीं है कि वो कुछ कह पाएं कुछ सोच पाएं वहाँ पे हम कामिनी जी के ब्लॉक्स देखते हैं कि इतने खुशनुमा है सिर्फ सोशल मीडिया पे आकर दुख जता देने से नहीं होता है कि आप दुखी है उसके अभी कि आप कितनी जादा दुखी है जो आप बाते कह रही हैं वह आपके घषर से मैच भी कर रहा है कि नहीं कर रहा है अगेज मैं यहाँ पर फिर से बोलना चाहती हूं कि किच्वन अलग करने का मुद्दा था यहाँ पर दो लोगों की बातों एक कांट्रेडिक्शन थी कामिनी ने कहा कि मुझे उपर भेज दिया गया मैं तो नीचे ही रहना चाहती थी लेकिन मुझे उपर जब अर्जस्ती भेज आ गया यहाँ पे कामिनी के देवर सुमित का कहना था अपने वीडियो में कि मैं और हम लोगों ने मिलके उनको अलग नहीं किया वो खुद उपर रहे हैं वह अपनी हरकतों से उपर गई हैं वहाँ पर खुद जाके वह रहना चाहती हैं लेकिन अभी क्या ही उमर हुए अलग रहेगी अभी तो इनके बच्चे भी छोटे छोटे हैं कि इसी एज में अभी विदिन फॉर फाइव येर्स ऑप निकूज मैरेज वह अलग होना चाहती है अब उनके पास पैसे हो गए हैं अब वो खुद कमा खा सकती हैं अब उनके पास किसी का सहारा नहीं इसलिए अलग होना चाहती हैं मतलब यहां पे साफ चीज़े तो हमें यहीं देखने में नजार आ लिए कि जब तक आपको दूसरे की जरूरत थी जब तक आपक चाहते हो हर जगे और यहां पे अलग इन दे सेंस कि खुद का पैसा घर खरीत के अलग नहीं रहना चाहती हैं यह तरह की दादागीरी हुई ना कि मैं इसी घर में रहूंगी उपर रहूंगी और आप मैं पैसे नहीं दूंगी मेरे पास पैसे हो गए तो अगर जीवन भर लोगों ने आपके खर्चे चलाए तो यहां पर आपका भी कर्तव बनता है कि आप पैसे वाली हो गई हैं आपके पैसे आया है तो आप भी अपने परिवार के लिए वह चीजे करें वापस लटाएं लोगों के किये हुए चीजों को जो लोगों ने आपको किया आप उनको करके वापस लटाई है लेकिन यहाँ पर आपने तो जैसे ही के दिन अपना उल्लू जैसे ही सीधा हो गया आपने सब्सकिनार कर दिया ना सास की परवाह है ना ससूर पर खिर ससूर जी बहुए बहुत पर चाय पाने में तो स संहां महीं दुष्मन है कितनी बार आपने सास को अपने वीडियो में दिखाया, कितनी बार आपने अभी जिस ट्रॉमा से आपकी सासुमा गुजर रही है, कितनी बार आपने बताया आपने सासुमा के बारे में, कितनी बार केर गी, कितनी बार जाके ब्लॉग्स में अपनी सासुमा को दिखाया आपन कि मेरी सासुमा को ब्लॉग्स में आने के लिए मना करते हैं धमकाया जाता है सासुमा आपकी आके यह बोल रही ही महाँ पे कि मुझे कोई क्यों धमका सकता है मेरा आभी पती जिन्दा है मैंने यह धर खुद से किया है सब कुछ मुझे कोई क्यों धमकाएगा मैं किसके सहारे है कि उनको कोई धंका देगा या कुछ भी कह देगा आपकी बातों में ही सारा जोल है कामिनी जी आप बहुत चलाकी से खेल खेल रही है मतलब एक मा ऐसी हो सकते हैом के ऐक बेटे से डर जाएगी और दूसरा बेटा उसको नहीं दह्मका सकता है उससे वह नहीं बाते का मतलब है जो कि साब साफ हमें समझ में आता है कि जूठ है एक मा एक बेटे के लिए सिर्फ एक और क्योंकि उस को धंकार, अडिया weklarSmen ιá नहीं आना है, जिसकी वज़़े से आपके सास Umar का दिल टूट गया क्योंकि से आ ही अपने मूंने बाते बोलिए कि देवर की सगाई मैं रोकर गई तो आपकी देवरानी भी नहीं आई थी जो आद आपैने दिवरानी को आप इतना ज़्यादा ताने दे रही हैं वो दिवरानी उस टाइम पे नहीं आई थी तो ऑग्योस से बात है ये लड़ाई आपकी किससे हुई थी अपनी सासुमा से तो आपकी सासुमा के सामने आपकी इमेज ऐसी कुछ बन गई है किससा सासुमा आपको नहीं पसंद कर पा रही है ये चीजे आप क्यों नहीं बताती है सोशल मीडिया के आगे कि आप क्यों रोब कर गई थी तो ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो इस चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करते हुए जान